आप सभी जन परतिमीद्यों से अपनी सभी प्रधानगाड़ों से शेथि पंचायत सद्यस्यों और जिलापंचायत सद्यस्यों से निविधन करने के लिए आपके बीच माया हूँ आप सभी लोग जान रहे हैं कि बहुत बड़ी संक्या में हमारे प्रवासी भाई लोग जो बहार रहे थे अनराज्यों में रहे थे उत्राखंड से वह सभी बड़ी संक्या में यहां उत्राखंड में आ रहे हैं और एक बड़ी समस्या उनको ओम करन्टीन करने के हमारे बीच सभी प्रधान लोग इसके लिए चिंतित हैं और गाउं के लोगों में भी चिंता होना सभाविक है आपकी बात को मानिय मुख्यमित्री तक मैंने पहुचाने का प्रयास किया है जिला दिकारी जी को भी मैंने काया कि कई लोग ऐसे हैं जिनके जो बहुत लंबे समय के बाद आ को औरों को भी होंगे तो इसके लिए इसकोल में जैसे आप लोगों की मांतिकी मैं उनको कुरिणी किया जाए तो यह बात मैं आपके आपकी इस बात को मानिय मुख्यमित्री तक पहुंचाने का प्रयास किया है आज मानिय मानिय शिक्षा मंतरी जी का अटल जन्लवाद का तो मुझे लगता है कि हम लोग बहुत अच्छे ढंसे बिमारी से लड़ाई लड़ सकते हैं यह निवेदन मैंने मुक्वित रख पहुंचाने का प्रियास किया है इसके साथ ही मुझे आप लोगों से एक निवेदन और करना है कि आप सब लोग जानता है कि हमें अपपहों से बचना है आज जो हमारी लड़ाई है वो बिमारी से है और बिमार से हमारी कोई लड़ाई नहीं है हमें बिमार की देखबाल करनी है यह भारसरकार के मादम से भी स सर्ट में भिने गाओं में एक हमारी बहन जो रजनी नाम की लड़की थी उसकी तवियत थोड़ा खराब थी बुखार की शिकायत थी गले में उसको दर था तो उस बहन स्वयम बहुत दरता के साथ मैं उसको धन्यवाद भी दिरों स्वयम उसने डक्टर को बताया कि मेरी तवियत खराब है उसके प्रिक्षन के लिए उसको अलमोडा ले गया तो इस बीच एक अफवा पुरे सल्ट में फैल गई सल्ट से ही मुझे लगता कि पुरे प्रदेश में अपवा चलेगी कि बिने गाओं में कोई लगी पॉजिटिव पायी गया इस तरह की अफ़ और आप लोग जानते कि बिने नाम की कई सारे गाओं है हमारे बगल में एक सल्ट ब्लॉक में भी बिने गाओं में और ये जगे-जगे चरच्च चले लगी कि बिने में भी जाते हैं तो एक अच्छे जन प्रतिनी होने के नाते उसे डॉक्टर साब से उसका चक अप कराने की हमारी जम्यदारी है और यह बात हमें कहीं और किसी को ना बता कर सिर्फ डॉक्टर साब को बताना है और बहुत जादा अपको लगता है तो विदायक के तौर पर मुझे या अपने SDM साब को आप बता सकते हैं उसकी जाच हम लोग करा लें जाच होने के बाद ही हम लोग किसी निरने पर जाएं क्योंकि अगर अफवाएं बढ़ेंगी तो इसके लिए निश्चित तोर पर सब के लिए चिंता की विशह होगी और गाउं में रहने वाली जो हमारी मा बिलती है तो फिर मैं आपको इसकी सुचना दूँगा तो बहुत आप सब लोगों को धन्यवाद करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद